StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
दोस्तों, गलवान वैली इंसिडेंट्स के बाद में एक चीज का जो एहसास होता है वो ये होता है कि हमारे लिए इस समय अगर सबसे बड़ा कोई पोटेंशियल थ्रेट है तो वो चीन है। और चीन सिर्फ हमारे लिए ही नहीं, विश्व में बहुत सारे देशों के लिए एक बहुत बड़ा पोटेंशियल थ्रेट है। और आप सभी जानते हैं कि भारत की ताकत में सबसे बड़ी ताकत है भारत की नेवी, क्योंकि भारत की नेवी एक ऐसी चीज है जो चीन को Indian Ocean रीजन के अंदर में कंटेन कर पाती है। लेकिन हाल फिलहाल में आपने देखा होगा कि चीन बहुत सारी ऐसी प्रैक्टिसेस कर रहा है जिनके कारण में हमारे लिए हमारे सिक्योरिटी कंसर्न इंक्रीज होते हैं। उन्हीं में से है स्पाई। स्पाई हमारे जो एसेट्स हैं उनका, आपको ध्यान होगा कि चीन का एक जो स्पाई वेसल था वो कहां पर आया था, श्रीलंका के पास में आया था, वो भी एक बहुत बड़ा कंसर्न था। तो इन सब बैकड्रॉप के बीच में भारत एक क्या कर रहा है, वर्षा नाम का अपना एक सीक्रेट सबमरीन बेस बना रहा है। तो डिटेल में जानते हैं इस वीडियो में कि ये सीक्रेट बेस कहां बन रहा है, क्या इसके फायदे हैं और कैसे हम चाइना को फिर काउंटर कर पाएंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरे दोस्त, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं और आपको कोचिंग की जरूरत है तो आप StudyIQ IAS का बैच ज्वाइन कर सकते हैं पीआरटी लाइव कोड यूज करके। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि भारत की नेवी सबसे बड़ी ताकत है, और जैसे आप अगर एयरफोर्स की बात करते हैं तो एयरफोर्स के पास में जो उनके पास है फाइटर एयरक्राफ्ट है, जो फाइटर प्लेन है, वो उनकी सबसे बड़ी ताकत होती है। वैसे ही भारत के पास में जो नेवी के पास में जो सबमरीन है वो सबसे बड़ी ताकत है। और सबमरीन भी कई प्रकार की होती है, एक नॉर्मल अटैक करने वाली, और कई सारी सबमरीन हमारे पास में अब ऐसी भी हैं जो क्या है, न्यूक्लियर वॉर हेड को ले जा सकती हैं। तो उन सबमरीन की सुरक्षा हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट एक एस्पेक्ट बन जाता है। अगर आप भारत के मैप को देखेंगे तो भारत की जो मैक्सिमम जो नेवल बेस या फिर मैक्सिमम जो सबमरीन की प्रेजेंस है वो विशाखापट्टनम वाले वहां पर एरिया पे आपको देखने को मिलती है। लेकिन धीरे-धीरे चाइनीज की जो नेवी है या जो चाइनीज की सरकार है वो धीरे-धीरे क्या कर रही है, एक्सपेडिशन करती है अलग-अलग कंट्रीज के साथ में कोलैबोरेट करके। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया स्टार्टिंग में ही कि श्रीलंका के अंदर में क्या हुआ, वहां का जो स्पाई एक शिप है जो क्या करती है, सैटेलाइट्स को ट्रैक करती है। अब आपको सोचिए जो शिप सैटेलाइट्स को ट्रैक करती है वो भारत के बगल में श्रीलंका में पोर्ट में आकर खड़े हो जाए तो हमारे एसेट्स को कितना ज्यादा नुकसान हो सकता है। हमारे एसेट्स की जो कहते हैं ना कि यूनिकनेस या हमारे पास में कितने एसेट हैं उनकी जानकारी उनके पास में जा सकती है। तो उस रिस्पॉन्स को देखते हुए, यानी कि जो थ्रेट हमें देखने को मिलता है चाइनीज नेवी के द्वारा Indian Ocean रीजन के अंदर में, और हमारे जो न्यूक्लियर एसेट्स हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए भारत सरकार ने क्या शुरू किया, project varsha शुरू किया।
और project varsha क्या है, जहां पर हम क्या करेंगे, अंडरग्राउंड शेल्टर्स बनाएंगे, जहां पर हम क्या कर सकते हैं, अपने जो ये हमारे सबमरीन है, nuclear powered submarine, nuclear carrying submarine, इनको हम क्या करेंगे, वहां पर क्या करेंगे, डॉक करेंगे, वहां पर उनको हम क्या करेंगे, तरीके से पार्क करेंगे। और ये अभी इनिशियल फेज में, वैसे तो बताया जा रहा था कि ये 2022 तक कंप्लीट हो जाएगा, अब बताया जा रहा है कि 2024 तक हो सकता है ये क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। तो project varsha ये क्या है, इसको project varsha बोला जाएगा, जहां पर indian navy के नए जनरेशन के जो न्यूक्लियर सबमरीन रहने वाले हैं, क्रूजर रहने वाले हैं, वो सभी के सभी यहां पर रहेंगे। और सबसे बड़ा जो पोटेंशियल थ्रेट है चीन। चीन का अभी आपको ध्यान होगा एग्जाम्पल कि उसने क्या किया था, एक बलून कहां, यूएसए तक पहुंच गया। और आखिर आप ये सोचिए कि ऐसे इंसिडेंट्स मैक्सिमम टाइम चीन के साथ में ही क्यों होते हैं, क्योंकि चीन की हमेशा आप देखिए कि आपको अगर किसी नेशन के साथ में पोटेंशियल थ्रेट लग रहा है तो आप उसके पास में क्या-क्या वेपन्स हैं, क्या-क्या एसेट्स हैं, उसको पहले ही जान लेना चाहेंगे। तो भारत के जैसे मैंने आपको बताया कि जो मैक्सिमम जो हमारे सारे के सारी चीजें थी वो क्या रहती थी, कहां पर थी, वो विशाखापट्टनम में ही रहती थी। तो विशाखापट्टनम के थोड़ा सा 50 किलोमीटर दूर रमबिल्ली नाम की एक जगह है, वहां पर हम क्या कर रहे हैं, अंडरग्राउंड ऐसा अपना एक बेस बना रहे हैं, जिसकी कॉस्ट अराउंड बताई जा रही है 30,000 करोड़ है। वैसे एग्जैक्ट कॉस्ट किसी को भी नहीं पता है। और यहां पर हम अपने क्या करेंगे, मैक्सिमम जो हमारे इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक एसेट्स हैं उनको क्या है, यहां पर हम रोक कर रखेंगे, यहां पर हम उन्हें रखेंगे। तो आप इसकी लोकेशन भी देख सकते हैं रमबिल्ली। और ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, आपको ध्यान होगा कि भारत और पाकिस्तान की वॉर के अंदर में इस रीजन ने कितना इंपॉर्टेंट क्या किया था, रोल प्ले किया था। तो ये जो मैं जिसके शिप की बात कर रहा था, जो श्रीलंका में आकर क्या हुआ था, वहां पर आकर उसने क्या किया था, अपने आप को डॉक कर लिया था कि भाई हम यहां पर क्या कर रहे हैं, अदर फंक्शंस कर रहे हैं, अपने आप को क्या कर रहे हैं, रिफ्यूल कर रहे हैं। लेकिन इसके पास में इतनी कैपेसिटी है कि ये चाइनीज शिप था जिसके पास में इतनी ज्यादा कैपेसिटी है कि ये क्या कर सकता है, जब सैटेलाइट्स को क्या कर सकता है, ट्रैक कर सकता है, यानी कि इसके पास में ऐसे नेविगेशन सिस्टम है। तो आप खुद सोचिए वहीं के पास में हमारा जो विशाखापट्टनम जो बहुत स्ट्रांग क्या है, नेवल बेस है हमारे लिए, हमारी नेवी के सबसे इंपॉर्टेंट जगह कह लीजिए, हमारी नेवी की दिल की धड़कन है, वहां पर ये कितनी ज्यादा स्पाई कर सकता है। तो इस चीज को हमने काफी समय से पहचाना। और दूसरा एक और बहुत बड़ा कंसर्न रहता है कि जब हमारे शिप या ऐसे, आपको पोखरण याद होगा, पोखरण में क्या इशू होता था कि जो सैटेलाइट ऊपर से गुजरता था तो पूरी जानकारी ले लेता कहां पर क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, किस तरीके से हो रहा है। तो अगर आपके जो हाँ, ओपन में अगर रहते हैं आपके हाँ, जो एसेट्स हैं, तो उनके लिए ये भी बहुत बड़ा कंसर्न रहता है सैटेलाइट। तो सैटेलाइट भी हाई क्वालिटी इमेजेस इन सबको क्या करते हैं, जनरेट कर लेते हैं। और इसके कारण में आपको अपने एसेट्स को, अपनी यूनिकनेस को जो हमें वॉर टाइम में या फिर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन में हेल्प करेगी वो नहीं रहता। वो कहता है ना सरप्राइज एलिमेंट, एक तरीके से क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। तो इसीलिए इस फैसिलिटी को इसको बनाया जा रहा है। और ये क्या करेगा, अगर देखें तो चाइना ने भी ऐसा बना रखा है।
यानिन न्यूक्लियर सबमरीन स्टेशन, ये भी याद रखिएगा। तो उसी को क्या है कंपेयर करने के मुकाबले में ऐसा बनाया जा रहा है। और हमारा जो ईस्ट कोस्ट है वहां पर इसको बनाया जा रहा है, ईस्ट कोस्ट मैंने आपको बताया। अब ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप देखेंगे लुक ईस्ट पॉलिसी के तहत में और चाइनीज जो नेवल एक्सपेंशन है हमारे इस रीजन के अंदर, आप देखिए बांग्लादेश में अपनी प्रेजेंस बना रहा है, म्यांमार में अपनी प्रेजेंस बना रहा है, श्रीलंका में तो बना ही चुका है, मालदीव के अंदर में वो बनाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है, आप ये चीजें देख ही रहे हैं। प्लस में नेपाल में अगर लैंड पर जाएं तो नेपाल में उसने अपनी प्रेजेंस बनाई, भूटान में अपनी प्रेजेंस बनाने की कोशिश कर रहा है, पाकिस्तान के साथ तो गलबैया डाल के घूम ही रहा है वो सभी के सभी, अफगानिस्तान में अपने प्रेजेंस बना रहा है। तो इसलिए अभी आप अगर देखेंगे तो भारत की अगर फॉरेन पॉलिसी को देखेंगे तो हम क्लियरली ये समझते हैं और इसको एक्नॉलेज भी करते हैं कि सबसे बड़ा अगर सिक्योरिटी थ्रेट है तो इस समय चीन है हमारे लिए। और यूएस तक को नहीं बख्शा, जब इतनी दूर सर्विलांस और क्या नाम है नेविगेशन चीजें जानने के लिए अगर ये चीजें कर सकते हैं तो आसपास में तो बहुत कुछ ये कर सकते हैं। तो हमारे लिए क्या है, न्यूक्लियर जो सबमरीन्स हैं वो बहुत सिग्निफिकेंट एसेट है हमारी नेवी के लिए, और उनको आपको सीक्रेट में रखना है बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है, क्योंकि स्पाई सैटेलाइट एनिमी की जो आय है वो हमेशा आंख में रहती है और वो क्या करती हैं, उसकी जो इमेजेस हैं वो क्या है बार बार उसको क्या है प्रोसेस करते ही रहते हैं। तो इसलिए न्यूक्लियर सबमरीन को क्या है बहुत ज्यादा जरूरी रहता है उसको सीक्रेट में रखना। अब न्यूक्लियर सबमरीन की एक बहुत अच्छी खास बात क्या है कि अगर ये सबमर्ज रहे महीने तक क्या है आपके ओशन के अंदर में और 200 मीटर बिलो अगर रहे सी के, तो बहुत मुश्किल है उसको डिटेक्ट कर पाना और ट्रैक कर पाना। तो इसीलिए हमने न्यूक्लियर पावर का सीक्रेट अंडरग्राउंड हमने क्या करा है, एक सबमरीन को हमने स्टेशन बनाया है और अभी उसको बना रहे हैं, 2024 तक कहा जा रहा है कि वो कंप्लीट हो जाएगा, जिससे इस रीजन में भारत की जो पोजीशन है उसको क्या मिलेगा, एक एक्स्ट्रा एज मिलेगा। तो बहुत शॉर्ट और क्रिस्प न्यूज थी, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। ना ही एग्जाम के लिए तो आपके लिए इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आपको अवेयर रहना चाहिए इस समय पर हमारे लिए जो सबसे बड़ा पोटेंशियल थ्रेट है वो चीन है, और इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी क्या करती है, एक्नॉलेज करती है। तो ऐसी ही वीडियो के लिए आप हमारे इस, इस चैनल को लाइक करिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो पे कमेंट और लाइक करना ना मत भूलिए। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।